नमस्कार, LightCooking में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बनाएंगे चिकन के पराठा और chicken paratha बनाने के लिए सबसे पहले हम डो तैयार करेंगे। यहाँ मैंने आटा ले लिया है, इसमें हम अजवाइन क्रश करके डालेंगे इस तरह से, जिससे कि इसका फ्लेवर और भी अच्छा आए। और थोड़ा सा हम डालेंगे नमक और दो चम्मच हम डाल देंगे रिफाइंड ऑयल। आप इसकी जगह घी या ऑलिव ऑयल कुछ भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और थोड़ा-थोड़ा पानी डालते हुए एक डो तैयार कर लेंगे, जिस तरह हम आट रोटी के लिए डो तैयार करते हैं। और देखिए हमारा डो भी तैयार हो गया है। ये देखिए, इसे रखते हैं हम साइड में और हम स्टफिंग की तैयारी करते हैं। यहाँ मैंने चिकन को वॉश करके छोटे टुकड़ों में कट कर लिया है और यहीं मैंने दो चम्मच रिफाइंड ऑयल गर्म होने के लिए रख दिया था कढ़ाई में। इसे हम फ्राई करेंगे चिकन को, जिससे कि यह पक जाए। ये देखिए फ्राई हो चुका है। इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा नमक और इसे अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। और देखिए हमारा चिकन भी फ्राई हो चुका है। इसे हम ठंडा होने देंगे। और एक मिक्सी जार में देखिए मैंने निकाल लिया है, ये चिकन ठंडा हो चुका है। अब इसे हम पीस लेंगे। ये देखिए मैंने पीस लिया है। इसे हम एक बाउल में निकाल लेते हैं और इसमें हम डालेंगे कुछ मसाले, जैसे बारीक चॉप किया हुआ प्याज, और इसी में हम डालेंगे थोड़ा सा चाट मसाला और भुना हुआ जीरा, जिसे मैंने तवे में सेक कर पीस लिया है, और बारीक कटा हुआ हरा धनिया, हरी मिर्च तीन चार और लहसुन की कलियाँ तीन चार, जिसे मैंने छोटे छोटे बारीक चॉप कर लिया है। मिर्च आप अपनी आवश्यकता के अनुसार कम ज़्यादा कर सकते हैं। और इसी में हम डालेंगे ड्राई मिंट्स। अगर आपके पास ड्राई मिंट्स नहीं है तो आप इसके जगह कस्तूरी मेथी भी डाल सकते हैं या स्किप भी कर सकते हैं। नमक डालेंगे, नमक का ध्यान रखना है क्योंकि हमने आटा गूंदते वक्त भी नमक डाला था, चिकन फ्राई करते हुए भी नमक डाला था, तो नमक आप अपनी आवश्यकता के अनुसार ही डालें। और इन सबको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और इसी में हम डालेंगे थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर, ये तीखी लाल मिर्च पाउडर है। और इसी में हम डाल देंगे थोड़ा सा गरम मसाला और इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। और देखिए हमारी स्टफिंग भी रेडी है। और यहाँ मैंने पेड़ा लिया है। पेड़ा आप अपनी आवश्यकता के अनुसार छोटा बड़ा कर सकते हैं। और इसमें हम सूखा आटा लगाएंगे इस तरह से और इसे हम हाथ से ही धीरे-धीरे फैला देंगे, जिससे कि हम इसके अंदर स्टफिंग भर सकें। और देखिए अब मैं इसमें स्टफिंग भरूंगी। मैं थोड़ा ज़्यादा स्टफिंग भरूंगी क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनता है। और इसको हम धीरे-धीरे एक दूसरे से पकड़ के चिपका देंगे इस तरह से।
नीचे रख के और एक बार हम इसे घुमा लेते हैं और नीचे रख के हमें इस तरह से पुश करना है धीरे धीरे, जिससे कि हमारा पराठा फटे ना। ऐसे करने से पराठा का चांस कम होता है फटने का। और हम थोड़ा सा सूखा आटा लगा के इसे हम बेल देंगे। ये देखिए इस तरह से। और यहीं मैंने तवा गर्म होने के लिए रख दिया है। हमारा तवा भी गर्म हो चुका है और इसे हम इसमें डाल देंगे। चलिए मैं एक और बना के आपको दिखा देती हूँ। देखिए इस तरह से हम सूखा आटा लेंगे और थोड़ा लगा देंगे और हाथ से ही इसे फैला देंगे, जिससे कि इसके अंदर हम स्टफिंग भर सकें। और ये देखिए, और धीरे धीरे हम इसे दबाते हुए इसके कोनों को एक दूसरे से चिपका देंगे और एक बार हम इस तरह घुमा देंगे और इधर हम धीरे धीरे इस तरह से फैला देंगे, जिससे कि हमारे पराठे फटे ना। और इसे भी हम इस तरह से बेल लेंगे। चलिए इसे हम सेक लेते हैं अच्छे से, जो हमने पराठा डाला था तवा में, और इसे हम अच्छे से सेक लेंगे पहले और फिर इसके बाद हम इसके ऊपर ऑयल लगाएँगे। अब इसके ऊपर हम चारों तरफ से ऑयल अच्छे से लगा देंगे। ये देखिए इस तरह से। अब इसे हम पलट देंगे और नीचे वाले हिस्से में भी अब हम ऑयल लगा देंगे और इसे हम दबाते हुए अच्छे से सेक लेंगे।
और
पराठे को जितना अच्छे से हम सेकेंगे उतना ही टेस्टी लगता है पराठा। और चलिए इस तरह से दबाना है, सेकना है। एक बार हम इस तरह से पलट देते हैं। देखिए कितना अच्छा कलर आया और बहुत ही अच्छा सिका है, आ गया ना मुंह में पानी देखते ही साथ। आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा। चलिए इसे निकाल लेते हैं और जो हमने दूसरा पराठा बेला था उसको भी हम इसी तवा में डाल देते हैं और सेक लेंगे इसे भी। और चलिए इसे पलट लेते हैं और इसे भी उसी तरह हम दबाते हुए अच्छे से पहले सेक लेंगे और इसके भी चारों तरफ हम ऑयल लगा लेते हैं और इसे पलट देते हैं और इस तरफ भी हम ऑयल लगा लेंगे और इसे अच्छे से हम सेक लेंगे। देखिए ये भी अच्छे से सिक चुका है। अब गैस हम ऑफ कर देंगे और चलिए करेंगे इसकी प्लेटिंग। आप इसे चटनी, चाय, रायता या दही के साथ भी इंजॉय कर सकते हैं। लीजिए हमारे चिकन के पराठे बनके रेडी है। मैंने इसे स्टफिंग के साथ सर्व किया है। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर ज़रूर कीजिए।